तो आज मैं बताऊंगा आपको पतंग बनाने का तरीका आपको चाहिए कैंची टेप और यह जो तीले जो घर में हमारा जारुवत है अब गर बैठे किसी चीद की दुरुत नहीं फालतो चीद की सिर्फ गर वली चीदों से आपकी पतंग बन जाएगी अब इसको लेवल किया हमने है पांच मिन्ट काम है कोई लंबा चोड़ा काम नहीं है इसको लेवल किया है कि इसके बाद हमने कर दी इसकी कटिंग कर दो कर दें चलो है यह यह बन लिया हमारी पतांग की शेव अब यह दो लेने हैं तीले इनको आप जुए नहीं हुआ कि अधागाली या दागया टेप आप कुछ भी इसतमाल कर सकते हैं कि उसको इसको इस तरह गुमा की ऐा इस तरह इसको ना पूरे तीलों पे नए दागया पेट दे नहाता कि दोनों आपस में एक हो जए ठीक है है इस तरह कर लोगे लोनों को इस तरह बना लेना एक मारा लगेगा सेंटर में क norm इंज यह देखें कि युद्युम्रा दूसरा जो है यह ठीक है पहले जाहिसो का न शुक्रें कर लीये कि यह पू दे辺 आता यह नहीं मुद्ध चेंद नहीं कि अन्हुन भी बड़ा बाध कर दो कटेगा एकठे कर देते देखें यह दूसरा भी मेरा तियार हो गहाए और यह मेरा बाई भी बनाना शुरू हो गया मुझे देखे वैसे तो यह खच्चह मार तद आहे लेकिन हाज देखे हैं यह क्या कते हैं लाक तो रही है के सीमिझ बना रहा है je आप जोगा यह देखें जी यह होगी हमारी तियार यहां से राख के अमने इसको कार देना है क्यांची देना इतना ज्यादा उपड़ नहीं करना वास पीछी राक के ना यह यह कट गया है यह होगा हमारा तियार ठीक है अब बारी आगी टेप की भी पैलकुल टेब विरके यह तना न ठीक है यह को रखा इसी तरह डावल टें कि अ यह लागाए निच वदी साइड निच आए अ अब यह दूसरा साइड वाला इसको इस तरह साइड पर रखके रहां से टेप लगा रही है यहां पर टेप लगी अब हमने लगानी है इस तरह कि यहां पर यहां कि यहां कि यहां कि थोड़ा इस तरह करके यहां से क्योंकि बाठी जा रहे है क्योंकि रेट लेवल नहीं है इसको यह लेगी यह होगी ते हाँ अब अम इस पर करेंगे थोड़ इसी कुझें के उरते हैं यह फोड़ेश्ची भी लगी अराम से इतना सा बस्कुटरा लेगा ना पेपर गा कि इस तरह आँ अराम से बस इसको गुलाई आए यह लेकिशा अभी यह पी यह होगी डेकुरेश्चन अच्छा यह लागर आत टेप लगाई यहां टेप लगाई थोड़ी सी नीचे लगा देखें जी यह देखें जी यह उल रही है यह देखें कितनी प्यारी हो रही है यह तरीका बनाने का बिल्कुल इजी घर पे यह देखें बिल्कुल प्यारी और खुब्सूरत जितनी दूर बेजी जो सिदी खड़ी हो के जा रही है देखें जरा ठीक हो गया है यह बन गई है हमारी पतांगी और यह उड़ भी रही है